Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। देखिए, इसके लिए हमने वाइट कलर से फंदे डाले हैं। वाइट कलर हमने बेस कलर लिया है और इसके बाद आप कितने भी कलर, कितने भी कलर की ऊन आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे बेस कलर के बाद सिर्फ एक रंग की वूल और ले सकते हैं, दो रंग की ले सकते हैं या मल्टी कलर में भी आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। चार सिलाइयों का ये रिपीट पैटर्न है, जिसकी चार सिलाइयाँ हम आपको एक कलर से बनाना सिखाएंगे। उसके बाद आप चाहें तो उसी कलर से इसको बार बार रिपीट कर सकते हैं या इसमें आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। देखिए, इस डिज़ाइन को हम बनाना शुरू करें उससे पहले हमें एक बेसिक रो बनानी है। राइट साइड से ये हम बनाएंगे। देखिए, बॉर्डर हमने बना लेना है, आप जैसा चाहें वैसा बॉर्डर बना सकते हैं। उसके बाद राइट साइड से एक सिलाई हमें पूरा सीधा सीधा बुनते हुए कंप्लीट करनी है। इसमें हम सारे फंदों को सीधा बुनेंगे और ये जो सिलाई है ये हमारे डिज़ाइन में काउंट नहीं होगी। इसके बाद हम चार सिलाइयाँ बनाएंगे दोबारा से। ये सिलाई हमें सिर्फ एक ही बार बनानी है स्टार्टिंग में। देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप फंदे ले सकते हैं सिक्स के मल्टीपल में प्लस फोर। तो यहाँ पर हमने बाईस फंदे सिक्स के मल्टीपल में अट्ठारह प्लस फोर करके बाईस फंदे अपनी सिलाई पर डाले हुए हैं। बाईस फंदों में हम इसको बनाना सिखा रहे हैं। तो ये देखिए, ये बेसिक रो राइट साइड से सीधा सीधा बुनते हुए हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए, यहाँ पर हमने अपना ये ग्रीन कलर ज्वाइन कर लिया। इसके बाद देखिए, यहाँ से हम अपनी फर्स्ट रो बनाएंगे। रॉन्ग साइड से हमें अपनी फर्स्ट रो बनानी है। पहली सिलाई हम रॉन्ग साइड से बनाएंगे और रॉन्ग साइड से इस सिलाई को बनाने के लिए बेस कलर से यानी वाइट कलर से चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। ये देखिए, चार फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बुने। इसके बाद दो फंदे हम अपने कलर से, जो हमने कलर ज्वाइन किया है ग्रीन कलर, इससे बनाएंगे। फिर से चार फंदे वाइट कलर से बनाएंगे। और अब इसी तरह से हमें इस पूरी रो को बनाना है। चार फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे, फिर इसके बाद दो फंदे ग्रीन कलर से बनाएंगे और पूरी सिलाई हम इसी तरह से बनाते जाएंगे।
ये देखिए लास्ट में चार फंदे बचे, इनको हम वाइट कलर से बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। और ये हमारी पहली सिलाई जो हमने रॉन्ग साइड से बनाई है वो कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए पहली सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब दूसरी सिलाई में हम राइट साइड में आ गए हैं। इसमें देखिए क्या करेंगे, जिस कलर के फंदे हैं उसी कलर से हम सीधे बुनते जाएँगे। जैसे ये वाइट कलर के हैं, इनको हम वाइट कलर से बुनेंगे सीधा। देखिए वाइट से बुने। अब ये ग्रीन फंदे आ गए, इनको ग्रीन कलर से बुनेंगे। देखिए फिर से वाइट आ गए, इनको फिर से हम वाइट कलर से बुनेंगे। और इसी तरह से अपनी इस दूसरी सिलाई को हम कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी राइट साइड है, यहाँ से हम दूसरी सिलाई बना रहे हैं। ये देखिए दूसरी सिलाई हमारी इस तरह से कंप्लीट हो गई। अब फिर से हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में, यहाँ हमें तीसरी सिलाई बनानी है। अब देखिए इस तीसरी सिलाई में हम अपने कलर यानी ग्रीन कलर का यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ वाइट कलर का हमें यूज़ करना है। और देखिए किस तरह से बनाएंगे। ये जो वाइट फंदे हैं इनको हम सिंगल बुनेंगे। देखिए एक बार धागा लपेटेंगे और इनको उल्टा बुनेंगे। देखिए चारों फंदे हम जिस तरह से उल्टा फंदा बुनते हैं उसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे बुनते हुए, एक एक बार धागा लपेट कर। ये देखिए चारों हमने बुन लिए। अब जब ग्रीन फंदे आए इनको हम दो बार धागा लपेट कर बुनेंगे। देखिए एक और दो, दो बार धागा लपेटा, इनको हमने उल्टा बुन लिया। फिर से अगले फंदे को भी इसी तरह से बुनेंगे, एक और दो, दो बार धागा लपेट कर हमने इसे बुन लिया। अब देखिए वाइट फंदा है, इसको हम एक ही बार धागा लपेट कर बुनेंगे। तो जो हमारे वाइट फंदे हैं इनको हमें एक बार धागा लपेट कर बुनना है और जो ग्रीन कलर के फंदे हैं इनको दो बार धागा। इस तरह से हमें ये तीसरी सिलाई कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए दोनों ग्रीन फंदे हमने दो बार धागा लपेट कर बुने। देखिए तीसरी सिलाई हमारी इस तरह से ये कंप्लीट हो गई। अब आ गए हैं हम चौथी सिलाई यानी राइट साइड में। इसमें देखिए किस तरह से हमें बनाना है। पहले दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। इसमें हम देखिए सारे फंदों को सीधा बना रहे हैं, जो एज स्टिच है उसको भी हम बुन रहे हैं। आप चाहें तो उसको बिना बुना रख सकते हैं।
ये देखिए, दो फंदे हमने बुने। अब इसके बाद देखिए हमें क्या करना है। जो हमने दो बार धागा लपेटा था, देखिए दो फंदे हमारे बचे हुए हैं। देखिए इस तरह से इस फंदे को जो दो बार धागा हमने लपेटा था, इसको हम इन दोनों फंदों से पहले ले आएँगे। देखिए इस तरह से, और इसको पहले हम बुनेंगे। ये इसको हमने पहले बुना, अब इन दोनों फंदों को बुनेंगे। तो देखिए इस तरह से करने से ये देखिए एक छोटा सा यहाँ पर केबल आपका क्रिएट हो जाएगा इस तरह से। और इसी तरह हमें दूसरी तरफ करना है। ये देखिए दो बार धागा लपेटा हुआ है, इसको हमने खोला। अब दो फंदों के बाद हम इस फंदे को ले जाएंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए दोनों फंदों को हम पहले ले आए और इस फंदे को हम बाद में ले गए। अब पहले हम इन दोनों फंदों को बुनेंगे सीधा। अब देखिए ये जो बाद में ले गए थे फंदे को, इसको अब हम तीसरे नंबर पर बुनेंगे। तो देखिए दोनों तरफ एक छोटा छोटा सा इस तरह से देखिए केबल बन गया। अब यही हमें करते जाना है। अब देखिए दो फंदे हमारे पास बचे हुए हैं। इस तरह से देखिए ये फंदा हमने खोला, इसको हमने देखिए इस तरह से छोड़ दिया था। ये हमारा डबल लपेटा हुआ फंदा है, ये इस तरह से उधड़ेगा नहीं, इसको हम इस तरह से छोड़ सकते हैं। अब देखिए इन दोनों फंदों को हम बुनेंगे। अब इसी तरह से इस साइड करेंगे हम, इस फंदे को हम छोड़ देंगे और इन दोनों फंदों को पहले ले आएंगे और इसको हम देखिए इस तरह से पीछे की तरफ ले जाएंगे। अब देखिए ये हमारे दोनों केबल देखिए इस तरह से बन गए। अब इसी तरह से जितने भी फंदे हमारे सिलाई पर हैं सारे हम इसी तरह से बनाते जाएंगे। अब देखिए ये चारों सिलाइयाँ हमारी इस तरह से देखिए कंप्लीट हो गई। अब आप चाहें तो इन चार सिलाइयों को दोबारा से ग्रीन कलर के साथ ही रिपीट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर देखिए सेकंड कलर लगा सकते हैं। देखिए जिस तरह से हमने इस डिज़ाइन पर लगाया हुआ है, ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर इसको मल्टी कलर में बनाया है। आप चाहें तो इसे दो कलर में भी बना सकते हैं। अब देखिए जिस तरह से हम इसमें ग्रीन कलर के बाद अब रेड कलर ज्वाइन कर सकते हैं।
देखिए रेड कलर की हमने वूल ले ली और इसको अब हम ज्वाइन कर लेंगे यहाँ पर। देखिए डेमोन्स्ट्रेशन के लिए एक बार मैं इसको बनाकर दिखाती हूँ कि इसको आपको चार सिलाइयाँ बार बार कैसे रिपीट करना है। तो जिस तरह से हमने ग्रीन कलर से की थी, उसी तरह से अब हम रेड कलर से करेंगे। चार फंदे वाइट कलर के साथ हम उल्टे बुनेंगे। यहाँ पर हम रो वन को रिपीट कर रहे हैं, लेकिन रेड कलर के साथ। तो देखिए अब रेड कलर से हमने दो फंदे बनाने हैं, फिर चार फंदे हम वाइट कलर से बनाएँगे। देखिए रो वन को रिपीट करते हुए हमने इस सिलाई को बना लिया है। अब इसी तरह से देखिए हम आगे की सिलाइयाँ रिपीट करते जाएँगे और ये डिज़ाइन हमारा बनता जाएगा। देखिए इस तरह से बनाएँगे तो इस तरह से दिखना हमारा शुरू हो जाएगा, जैसे मैंने आपको पहले भी दिखाया। देखिए कितना सुंदर ये लगता है, चार सिलाइयों का रिपीट पैटर्न है और आप इसे बहुत इजीली बना सकते हैं, बहुत इजीली आप इसे अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। Thank you.